Good morning class seven. Class seven शुरुआत करते हैं अपनी एक्सरसाइज की। ऐड द फॉलोइंग, हम आप इसमें ऐड करते हैं। Question number one, A part, A square comma five A square comma nine A square. आपको क्या करना है, ऐड करना है बेटा। जहां कॉमा हो वहां पे प्लस का साइन लगाइएगा, और जब प्लस माइनस आ जाए उसको इस तरीके से लिख लीजिएगा, ब्रैकेट लगा दीजिएगा, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पे मैंने कॉमा लगाया तो प्लस का हटाया तो प्लस का साइन आया, यहाँ माइनस का साइन था तो इसलिए ब्रैकेट लगा दिया। A square plus five A square plus minus minus nine A square, plus हो जाएगा five plus one six, six में से नाइन चले गए तो कितने बचे, माइनस का थ्री ए स्क्वायर। इसका सेकंड पार्ट करते हैं, sixteen A B comma seven A B comma minus का nine A B comma minus का four A B. Sixteen A B plus seven A B plus minus का nine A B plus minus का फोर ए बी। ये जाएगा sixteen plus seven twenty three A B, ये प्लस माइनस माइनस का नाइन ए बी और ये माइनस का four A B. Nine plus four thirteen, twenty three में से थर्टीन गए तो बचा टेन ए बी प्लस का। इस तरीके से आपको ऐड करना है। क्वेश्चन नंबर टू में भी A part nine x plus six y plus का थ्री एक्स माइनस का टू वाई। क्लियर, इसको ऐड कर लीजिए, एक्स वाली टर्म एक साथ लिख लीजिए, nine x plus three x और वाई वाली टर्म्स एक साथ लिख लीजिए। Nine plus three twelve x, six x minus का टू है ये बेटा, टू, सिक्स में से टू गए तो कितने बचे, फोर, प्लस का फोर वाई, ये आंसर हो गया। ऐड द फॉलोइंग एक्सप्रेशन आपको ऐड करना है, बस जैसे मैंने आपको बताया उसी तरीके लाइक टर्म्स एक साथ लिख लीजिएगा, अनलाइक टर्म्स अलग अलग लिख लीजिएगा। क्लियर, इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन नंबर थर्ड भी करना है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ पर आते हैं सब्ट्रैक्ट। ए है six A minus nine B from nine A plus two B minus का सिक्स। कैसे करेंगे मैं आपको बताता हूँ। क्वेश्चन नंबर फोर्थ का ए पार्ट, जो फ्रॉम के बाद वाला नंबर है वो पहले उतारो, नाइन ए प्लस का टू बी माइनस का सिक्स। सब्ट्रैक्ट करना है तो माइनस का साइन लगाओ, ब्रैकेट लगा लो। अब ये वाला नंबर उतारो जो पहले दे रखा है, सिक्स ए माइनस का नाइन बी। क्लियर, ये जाएगा nine A plus two B minus का सिक्स। ये जब माइनस अंदर जाएगा तो जो प्लस का साइन है वो माइनस का हो जाएगा, ये माइनस का साइन है प्लस का हो जाएगा, मतलब साइन चेंज हो जाएंगे। ये प्लस का है तो ये माइनस का हो जाएगा, और ये माइनस का है तो किसका हो जाएगा, प्लस का।
नाइन और सिक्स ए एक साथ लिख लीजिए क्योंकि लाइक टर्म है। Two b plus nine b एक साथ लिख लीजिए और ये माइनस का सिक्स। नौ में से छः गए तो आपको बचे तीन, three a, nine plus two eleven b minus का सिक्स। ये कंप्लीट हो गया। Question number fifth, what should be subtract from to obtain this. आप इसमें से क्या सब्ट्रैक्ट करें जो आपको ये मिल जाए, ठीक है। Question number fifth, let the number be a मान लीजिए, क्या मान लीजिए ए। फ्रॉम के बाद वाला नंबर ये, ये पहले आ जाएगा आपका एक्स क्यूब माइनस का सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस का नाइन एक्स माइनस का टू। अब सब्ट्रैक्ट करना है तो माइनस का साइन, फिर ए, ये जो नंबर माना था वो, और आपको ऑब्टेन क्या हो रहा है एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स प्लस का फोर, ठीक है। आप इस ए को इधर ले जाइए, बाकी सब नंबर को इधर ले जाइए। एक्स की पावर थ्री माइनस का सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस का नाइन एक्स माइनस का टू। जब ये नंबर इधर आएगा तो प्लस में तो माइनस में आएगा, ये माइनस में तो प्लस में आएगा, और ये माइनस में आएगा, और ये माइनस में दर्ज किसमें जाएगा, प्लस में, ठीक है। सिक्स एक्स क्यूब फिर sorry x cube minus six x square, x square यहाँ पर भी इसको साथ में लिख लीजिए, प्लस का नाइन एक्स प्लस का फोर एक्स माइनस का टू माइनस का four a. X cube six में वन ऐड किया तो माइनस का सेवन एक्स स्क्वायर, नाइन में फोर ऐड किया तो प्लस का थर्टीन एक्स, और ये जाएगा माइनस का सिक्स ए के बराबर। ये आपकी वैल्यू निकल के आ गई। इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को आप सिक्स को होमवर्क में करेंगे और सेवेंथ। क्वेश्चन नंबर एट मैं आप लोगों को करके दिखाता हूँ। ए पार्ट, ए की वैल्यू दे रखी है, बी की वैल्यू दे रखी है और सी की वैल्यू दे रखी है। आपको कहीं प्लस करना होगा, कहीं माइनस करना होगा, कहीं माइनस किया लगाना होगा। ये फॉर्मूला दे रखा है आपको, इसमें पुट करना है। A plus B plus C, A की वैल्यू कितनी है four p square minus nine p plus का एट, फिर यहाँ पे प्लस करना है तो प्लस का साइन लगाया आपने। फिर बी की वैल्यू उतारी, B S six p square plus का three p, six p square plus का थ्री पी माइनस का सेवन, और नेक्स्ट है प्लस का सी, तो यहाँ पर जाएगा माइनस का फाइव, माइनस लगा हुआ तो ब्रैकेट लगा लिए, फाइव पी स्क्वायर माइनस का सिक्स क्यू प्लस का टू। क्यों ये तो प्लस इसलिए लगाया क्योंकि यहाँ पे प्लस लग रहा था और यहाँ पे माइनस दे रखा था इसके साथ, इसलिए माइनस लगाया। Four p square plus six p square और ये प्लस माइनस माइनस का फाइव पी स्क्वायर हो गया। उसके बाद लिखिए माइनस का नाइन पी प्लस का थ्री पी और माइनस का सिक्स पी जाएगा प्लस का एट माइनस का सेवन प्लस का टू। सिक्स में से फाइव गए, वन बचा, वन इसके साथ ऐड हो जाएगा तो जाएगा फाइव पी का स्क्वायर। देखिए नाइन माइनस का है और माइनस का ही सिक्स है, ये दोनों नंबर, तो नाइन सिक्सटीन हो गया, फोर्टीन हो गया, सॉरी नाइन माइनस का नाइन माइनस का सिक्स फिफ्टीन हो गया, फिफ्टीन में से थ्री गए तो ट्वेल्व बचे, ट्वेल्व पी। ये दोनों प्लस के हैं तो eight plus two ten, ten में से सेवन गए तो थ्री बचा। ये आपका आंसर हो गया। इस तरीके से बाकी के रिमेनिंग पार्ट आप होमवर्क में, ठीक है। Thank you class.